Hello friends, welcome to back our YouTube education channel. तो आज मैं आप लोग के साथ बात करने वाले chapter number nine standard seventh का Gujarati कदर। तो इसके पहले वाले वीडियो में मैंने आपको पूरा एक पेज पेज नंबर फोर्टी सेवन मैंने आपको पूरा पढ़ा दिया है। तो अब हम लोग आ गए हैं पेज नंबर फोर्टी एट पे। तो चलिए हम हमारे वीडियो स्टार्ट करते हैं। आखिर अभी हम लोगों ने यहाँ पे क्या पढ़ा था कि ये जो केसर वालो केसर यानी कि जो केसरिया वो वडोदरा में पहुँच गया है और वडोदरा में उसने अपने साथ पाँच हज़ार रुपये लेके गया था और उसमें से पाँच सौ उसके रुपये खर्च हो गए, लेकिन अभी तक उसका एक भी घोड़ा बिकता नहीं है। ठीक है, अब आगे। આખરે કેસરિયાએ વડોદરામાં રામ રામ કરીને ગરણી ગામ ભેગા થઈ જવાનો નિર્ણય કર્યો નિર્ણય કર્યો। अब उसके कोई भी घोड़ा बिक नहीं रहा था और वो क्या करने आया था, वडोदरा में घोड़ा बेचने आया था। तो जब घोड़ा बिक नहीं रहा है तो वो अपने गांव, उसका गांव कहाँ था, मैंने आपको चैप्टर नंबर वन में पढ़ा दिया है। उसका गांव गरणी गांव, सॉरी पार्ट वन में मैंने आपको पढ़ा दिया है। उस गांव का नाम क्या था, ये देखिए गरणी गांव, वहाँ पे उसका नाम था जहाँ पे वो रहता था। तो वो वडोदरा में आया था। अब वडोदरा को राम राम यानी कि वहाँ से वो जा रहा था अपने गांव वडोदरा, मतलब सॉरी गरणी ગામ। अब વડોદરા ઉપર ભગવાન સૂરજ દાદાના તેજ પથરાવો માંડ્યા છે। જાતવંત પાંચ ઘોડાઓને દોરીને વાલા કેસરિયાએ વડોદરાને વેડ વેગળું મૂકવા પગ ઉડા ઉપાડ્યો। अब उसने पांच घोड़े लेके वापस से अपने गांव जाने का निश्चय किया। अब वो घोड़े पे बैठ के जाता है। પા પાણી પંથે પાણી પંથા ઘોડાઓ એના પાછા વગર અસવારના પછી એની ચાલમાં પૂછવું શું? કેસરિયાએ એક ઘોડા ઉપર રાંગ વાળી, मतलब वो एक घोड़े के ऊपर बैठा और बाकी सारे घोड़े जो थे उसके, मतलब उसके बाकी सब पांच घोड़े थे वो उनके पीछे आ रहे थे। જાયદી ખજૂરની પેશી જેવો વાન હાથ મૂકો તો લપસી જવાય એવી એવી સુંવાળી ચકચકતી ચામડી। उनकी चमड़ी कैसी थी कि अपने ऐसे हाथ रखे तो भी अपने हाथ लपस जाए, इतनी अच्छी उनकी चमड़ी थी। पर फिर भी उसकी कीमत सुनकर तो सभी लोग पीछे हट जाते थे, लेकिन सबको घोड़ा बहुत पसंद आता था। કાન સોરીને દોઢિયો ચડ ચડવાતા જાણે ભગવાને ઘરેથી મલમલ ઓઢીને આવ્યા હોય એવા ઘોડાઓ રમતે ચડ્યા। अब जैसे कि स्वयं भगवान खुद से आए हैं उनके घर पे, उस तरह से वैसे उनके पास घोड़े थे। વાલાનું મન આજ વડોદરા માથેથી ઉઠી ગયું છે। ઝટ પોતાના ગામ ગરણી ભેગા થવા મનમાં અજંપો ઉગ્યો જાગ્યો છે। अब वहाँ पे क्या होता है कि वो वडोदरा में वो नहीं रहना चाहता है, क्योंकि वडोदरा में उसका एक भी बिक नहीं रहा था घोड़ा, इसलिए वो भी उसका वडोदरा से उसका मन उठ गया। अब वो अपने गांव जा रहा था, यानी कि गरणी गांव जा रहा था। अब પણ ગરણી ગામ કાંઈ ઘોડાને ઘરે થોડું છે, मतलब गरणी गांव थोड़ा ना इतने पास में, तो बहुत दूर है ना।
વાટ ખર્ચીની વધેલી પાંચ સો રૂપિયાની વાંસળી કેડે બાંધી છે. પોતાને ખોરાકી અને ઘોડાના જોગાણની જોગવાઈ એમાં ભલી ભાતે જઈ જઈ જાશે એવી ધરપત હૈયામાં છે. अब वहाँ पे उसके पास पाँच सौ उसके रुपए खर्च हो गए थे। उसके पास सिर्फ पाँच सौ रुपये बचे थे और उसमें उसको घोड़ा को चारण मतलब उनको खाना खिलाना था और ख़ुद भी खाना खाना था। उसमें उसको वहाँ तक का जाने में पैसा भी देना था, राइट? तो उसके लिए सिर्फ और सिर्फ पाँच सौ पैसे बचे थे, क्योंकि उसने पाँच सौ पैसे पहले ही खर्च कर दिए थे आते आते। अब પોતાના ખોરાક, ये तो हो गया। વડોદરાની બહાર પગ દીધો ત્યાં તો એક ખોર ત્યાં તો એક ખૂણામાંથી ગોગડ ગોદડા ઠામ વાસણ, ઘરની નાની મોટી તમામ તમામ જણસોનો ઢગલો જાત ભળ્યો. બે કે ઢગલા બે કે ઢગલા આગળ હાલ્યા ત્યાં નાના છોકરા કાળજા કંપવા કંપાવે એવા કા એવા કાળા બોકસા થયું હતું. ઘોડેથી નીચે ઉતરીને ટોળાને વીધની વીધીને વીધીને વાલો ઘરની ઘરની લગોલગ લગોલગ થઈને જઈને ઊભો રહ્યો. જાતો આજ કેસરિયા યુવાન મરાઠા મોં ઉપર મશ વળી જઈ હતી. ટાંપ ટાંપ લઈને આવનાર શેઠ ઉપર વાલાએ નજર ધીબો સવાલ કર્યો. यहाँ पे जब उसने एक छोटा सा वहाँ पे जब जा रहा था तो एक छोटा सा जगह उसको दिखा जहाँ पे सारे सामान जो थे उसके सारे घर से बाहर सारे सामान उसने वहाँ पे निकले हुए दिखा। वहाँ पे उसने कुछ बच्चों को रोते हुए भी देखा और ये सब देख के वो अपने घोड़े से नीचे उतरा और नीचे उतर के वो सेठ मतलब सेठ के पास जाता है, उससे सवाल करता है, સેઠ કેટલા રૂપિયા? और जो सब ये जो मगज मारे थे उसको देख कर उसको समझ में आ जाता है कि बिल्कुल पैसे का लेन देन है। तो फिर वो बोलता है, સેઠ કેટલા રૂપિયાનું લેણું, આંકડા બોલો। तो जो वाला केसरिया था वो सेठ से बोलता है कि सेठ कितना पैसे कितने पैसे का लेन है, मतलब कितना पैसा आपको इसका भरना है, बोलो आंकड़ा बोलो। तो फिर वो जो उससे पैसा लेने वाला था वो बोलता है, ભાઈ તારો માર્ગ તારી રાહ જોવે છે, હાલતો થા। यानी कि अभी जो उससे पैसा लेने आया था उस पर जो जिस वो जिससे पैसा ले रहा था उसका नाम क्या था, मराठो, मराठो युवान, उसका नाम मराठा था। तो जिस मराठा से वो जो पैसा ले रहा था, जैसे अपने लोन लेते हैं तो जो लोन ले रहा था वो बोलता है कि भाई तुम जहाँ जा रहे हो वहाँ पे जाओ, ठीक है। अब फिर वो वाला केसरिया बोलता है, સેઠના અવાજમાંથી તિરસ્કાર છૂટ્યો। जो उसने बोला था सेठ, उस वो उसके मतलब उसके बहुत ही गुस्से से वो बोलता है, બાપ બોલો કેટલાનું લેણું આ છોકરાના મારાથી જોવાતા નથી। तो वो जो वाला केसरिया था वो बोलता है कि कितने का लेन देन है वो तो बोला, ये बच्चों का ये जो रो रहे हैं वो मुझसे देखा नहीं जाता। तो સેઠનો મિજાજ તળ્યો તરાડ્યો, मतलब उसको बहुत ही गुस्सा आया सेठ को जो उससे पैसा लेने आया था। આવ્યો મોટો મોટો કેટલાનું લેણું દાતારનો દીકરો, यानी कि कि बड़ा आया बोलने वाला कितना का लेना है, तू भगवान का थोड़ी ना बेटा है जो दे देगा। फिर वो बोलता है कि ખેસ ફંગોળતા સેઠે કહ્યું। फिर उसने उसको बहुत ही गुस्सा आया और उसने जोर से बोला, બોલ રૂપિયા પાંચસો બિલ ભરવું છે તારે? वो फिर क्या बोलता है कि बताओ बिल पाँच सौ है, तुमको रुपया भरना है? बड़े आए बोलने वाले। अब એક પડઝે બીજી પડે કેસરિયાએ કેડેથી વાંસળી છોડી। अब उसने क्या किया, उसने उसके पास जो पाँच सौ रुपये बचे थे वो गांव जाने के लिए उसने पाँच सौ बचाया था, पर उसको बिना सोचे कि मैं गांव कैसे जाऊंगा और क्या करूंगा, उसने सीधा उस अपने थैली में से पाँच सौ रुपया निकाला और सेठ को दे दिया। ઉપરથી ફરિશ્તા ઉતર્યા જો હોય એવું યુવાન મરાઠાને લાગ્યો। પ્રામાણિકતાની પછેડી ઉપર પગ દઈને યુવતા યુવાન મરાઠા રાઘોબા ફાટી આંખ વાલા કેસરિયાને જોઈ રહ્યા રહ્યા। अब यहाँ पे क्या होता है, अब उसने पैसा दे दिया, ऐसा लगता है कि जैसे खुद भगवान आए हैं, राइट। क्योंकि देखो अपनी कोई मदद करे तो हमको कैसा लगता है कि हमको जैसे कि हमने भगवान ने हमारी मदद की, राइट। अगर उसने हमारी मदद नहीं की होती तो आज हम लोग वो बच्चे जो थे वो सब वहीं पे रोते हैं ना। तो फिर जो उसका नाम मैंने आपको पहले बता दिया, युवान मराठा। तो युवान मराठा को ऐसा लगा कि कोई भगवान देवदूत है और वो उनकी तरफ ऐसे देखता ही रहता है। तो अब हम लोग पार्ट थ्री में देखेंगे इसके पहले का। तो अगर आप लोग को हमारा वीडियो पसंद है इसे लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिए और इसके बाद पार्ट थ्री में।